यही सच है मन्नू भंडारी सामने आंगन में फैली धूप सिमट कर दीवारों पर चड़ गई और कंधे पर बस्ता लटकाए ननहे ननहे बच्चों के जुंड के जुंड दिखाई दिये तो एका एक ही मुझे समय का अभास हुआ घंटा भर हो गया यहां खड़े खड़े और संजय का अभी तक पता नहीं जुंजलाती सी मैं कमरे में आती हूँ कोने में रखी मेज पर किताबें बिखरी पड़ी हैं कुछ खुली कुछ बंद एक शन में उन्हें देखती रहती हूँ फिर निरुदेश्य सी कपड़ों की अ कर देती हूँ नहीं आना था तो व्यर्थी मुझे समय क्यों दिया फिर यह कोई आज ही की बात है हमेशा संजय अपने बताय हुए समय से घंटे दो घंटे देरी करके ही आता है और मैं हूँ कि उसी एक शन से प्रतीक्षा करने लगती हूँ उसके बाद लाख कोशिश करके भी तो मैं किसी काम में अपना मन नहीं लगा पाती वो क्यों नहीं समझता कि मेरा समय बहुत अमूल्य है थीसिस पूरी करने के लिए अब मुझे सारा समय अपनी पढ़ाई में लगाना चाहिए पर ये बात मैं उसे कैसे समझाओं मेश पर बैठ कर मैं फिर पढ़ने का वो आया वो आया तबी महता साब की पांच साल की छोटी बच्ची जिजगती सी कमरे में आती है आंटी हमें कहानी सुनाओगी नहीं अभी नहीं पीछे आना मैं रूखाई से जवाब देती हूं वो भाग जाती है ये मिसिस महता बीना एक ही है यूं तो महीनों शायद मेरी सूरत नहीं देखती पर बच्ची को जब तब मेरा सिर खाने के लिए भेज देती हैं महता साहब तो फिर भी कभी कभी आट-दस दिन में मेरी खेरियत पूश लेते हैं पर वो तो बड़ी अकडु मालूम होती है अच्छा ही है ज्यादा दिलचस्पी दिखाती तो क्या मैं संजय मुस्कुराता सा दर्वाजे पर खड़ा है मैं देखती हूँ पर मुस्कुरा कर स्वागत नहीं करती हसता हुआ वो आगे बढ़ता है और फूलों को मेज पर पटक कर पीछे से मेरे दोनों कंधे दबाता हुआ पूछता है बहुत नाराज हो रजनी गंधा की महक से जिसे सारा कमरा महकने लगता है क्यों मुझे क्या करना है नाराज होकर रूखाई से मैं कहती हूँ वो कुरसी सहित मुझे घुमाकर अपने सामने कर लेता है और बड़े दुलार के साथ ठोड़ी उठा कर कहता है तुम्हीं बताओ क्या करता क्वालिटी में दोस्तों के बी पर मैं कुछ नहीं कह पाती, एक टक उसके चेहरे की ओर देखती रहती हूँ, उसके सामले चेहरे पर पसीने की बून्दे चमक रही है, कोई और समय होता तो मैं अपने आचल से उन्हें पोंच देती, पर आज नहीं, वो मंद मंद मुस्कुरा रहा था, उसकी आखें क्षमाय आचना कर रही थी पर मैं क्या करूँ, तभी वो अपनी आदत के अनुसार कुरसी के हथे पर बैठ कर मेरे गाल सहलाने लगता है, मुझे इसकी इसी बात पर गुस्सा आता है, हमेशा इसी तरह करेगा और फिर दुनिया भर के लाड़ दुलार मुझे दिखलाएगा, वो ज पह दिया था कि मुझे रजनी गंधा बहुत पसंद है, तो उसने ये नियम ही बना लिया, हर चौथे दिन धेर सारे फूल लाकर मेरे कमरे में लगा देता है, और अब तो मुझे भी ऐसी आदत हो गई है कि एक दिन भी कमरे में फूल नहो तो न पढ़ने में मन लगता है, नसोने में, ये फूल जैसे संजे की उपस्थिती का आभास देते हैं, थोड़ी देर बाद हम घूमने निकल जाते हैं, एका एक मुझे एरा के पत्र की बात याद आती है, जो बात सुनने के लिए मैं सवेरे से आतुर थी, इस घुस्से बाजी में जाने कैसे भूल गई, स फिर एका एक उचल पड़ता है, यदि तुम्हें वो जॉब मिल जाए तो मज़ा आजाए दीपा, मज़ा आजाए, हम सड़क पर हैं, नहीं तो अवश्य ही उसने आवेश में आकर कोई हरकत कर डाली होती, जाने क्यों मुझे उसका इस प्रकार प्रसंद होना अच्छा नह मेरा मन ही उप गया है, कितनी बार सोचा कि तबादले की कोशिश करूँ, पर तुम्हारे खयाल ने हमेशा मुझे बांध लिया, ओफिस में शान्ती हो जाएगी, पर मेरी शामे कितनी वीरान हो जाएंगी, उसके स्वर की आदरता ने मुझे छू लिया, एका एक मुझे पातावरन धुए से भरा हुआ नहीं है, वो दोनों पैर फैला कर बैट जाता है, घंटों मुझे ऑफिस की जगडे की बात सुनाता और फिर कलकत्ता जाकर साथ जीवन बिताने की योजनाय बनाता है, मैं कुछ नहीं बोलती, बस एक टक उसे देखती रहती हूँ, देखती परता, तुम भी न, एक ही मूर्ख हो, घर से दूर यहां कमरा लेकर अकेली रहती हो, रिसर्च कर रही हो, दुनिया भर में घूमती फिरती हो, और इंटर्व्यू के नाम से डर लगता है, क्यों? और गाल पर हलकी सी चपत जमा देता है, फिर समझाता हुआ कहता है, देखो आज कलके इंटर्व्यू आदी सब दिखावा मातर होते हैं, वहां किसी जान पहचान वाले से इंफ्लुएंस डलवाना जाकर, पर कलकता तो मेरे लिए एकदम नई जगा है, वहां ईरा को छोड़कर मैं किसी को नहीं जानती, अब उन लोगों की कोई जान पहचान हो तो द जवाब देती हूँ, पता नहीं क्यों मुझे लग ही रहा था कि अब ये वही बात कहेगा, कुछ नहीं करना, वो छेरने के लहजे में कहता है, और मैं भभभग पढ़ती हूँ, देखो संजय मैं हजार बार तुमसे कह चुकी हूँ, उसे लेकर मुझसे मजाक मत किया करो, म मैं छपट कर हाथ हटा देती हूँ, क्या कर रहे हो, कोई देख लेगा तो क्या कहेगा, कौन है यहाँ जो देख लेगा, और देख लेगा तो देख ले, आप ही कुड़ेगा, नहीं, हमें पसंद नहीं ये बेशरमी, और सच ही, मुझे रास्ते में ऐसी हरकतें पसंद नही चाहे रास्ता निर्जन ही क्यों न हो पर है तो रास्ता ही और फिर कानपुर जैसी जगा कमरे में लौट कर मैं उसे बैठने को कहती हूँ पर वो बैठता नहीं बस बाहों में भर कर एक बार चूम लेता है ये भी जैसे उसका रोज का नियम है वो चला जाता है मैं बाहर बालकनी में निकल कर उसे देखती रहती हूँ उसका आकार छोटा होते होते सडक के मोड पर जाकर लुप्थ हो जाता है मैं उधर देखती रहती हूँ निरुदेश्य सी, खोई-खोई सी फिर आकर पढ़ने बैठ जाती हूँ रात में सोती हूँ तो देर तक मेरी आँखें मेज पर लगे रजनी गंधा के फूलों को निहारती रहती है जाने क्यों अक्सर मुझे ये ब्रहम हो जाता है कि ये फूल नहीं है मानु संजे की अनेका नेक आँखे हैं जो मुझे देख रही है सहला रही है दुलरा रही है और अपने को यो असंख्या आँखों से निरंतर देखे जाने की कलपना से ही मैं लजा जाती हूँ मैंने संजे को एक बार ये बात बताई भी थी वो खूब हसा था और फिर मेरे गालों को सहलाते हूँ उसने कहा था मैं पागल हूँ निरी मूर्खा हूँ कौन जाने शायद उसका कहना ठीक ही हो शायद मैं पागल ही हूँ कानपुर मैं जानती हूँ संजे का मन निशित को लेकर जब तब सशंकित हो उड़ता है पर मैं उसे कैसे विश्वास दिलाऊं कि मैं निशित से नफरत करती हूँ उसकी याद मातर से मेरा मन घ्रणा से फर उठता है फिर अठारा वर्ष की आयू में किया हुआ प्यार भी कोई प्यार होता है भला निरा बचपन होता है महस पागलपन उसमें आवेश रहता है पर स्थायत्व नहीं गती रहती है पर गहराई नहीं जिस वेग से वो आरंभ होता है जरा सा जटका लगने पर उसी वेग से तूट भी जाता है और उसके बाद आहों, आसमों और सिस्कियों का एक दौर सारी दुनिया के निसारता और आत्महत्या करने के अनेका अनेक संकल्प और फिर एक तीखी घ्रणा जैसे ही जीवन को दूसरा आधार मिल जाता है उन सब को भूलने में एक दिन भी नहीं लगता फिर तो वो सब एक ऐसी बेवकूफी लगती है जिस पर बैठकर घंटों हसने की तबियत होती है तब एका एक ही इस बात का एसास होता है कि ये सारे आंसू, ये सारी आहें उस प्रेमी के लिए नहीं थी वरन जीवन की उस रिक्तता और शुनिता के लिए थी जिसने जीवन को नीरस बना कर बोजिल कर दिया था तब ही तो संजय को पाते ही मैं निशित को भूल गई मेरे आंसू हसी में बदल गए और आहों की जगा किलकारियां गूंजने लगी पर संजय है कि जब तब निशित को लेकर कोई बात व्यर्थ ही करके खिनन सा होटता है मेरे कुछ कहने पर खिलखिला आवश्य पड़ता है पर मैं जानती हूँ कि वो पूर्ण रूप से आश्वस्त नहीं है मैं उसे कैसे बताऊं कि मेरे प्यार का, मेरी कोमल भावनाओं का भविश्य की मेरी अनेक अनेक योजनाओं का एक मात्र केंद्र संजय ही है ये बात दूसरी है कि चांदनी रात में, किसी निर्जन स्थान में, पेड तले बैठ कर भी मैं अपनी थिसिस की बात करती हूँ या वो अपने ऑफिस की, मित्रों की बातें करता है या हम किसी और विशे पर बात करने लगते हैं पर इस सब का मतलब ये तो नहीं कि हम प्रेम नहीं करते वो क्यों नहीं समझता कि आज हमारी भावुकता यथार्थ में बदल गई है सपनों की जगह हम वास्त्विकता में जीते हैं हमारे प्रेम को परिपक्वता मिल गई है जिसका अधार पाकर वो अधिक गहरा हो गया है, स्थाई हो गया है पर संजे को मैं ये कैसे समझाओं कैसे उसे समझाओं कि निशित ने मिरा अपमान किया है ऐसा अपमान जिसकी कचोट से मैं आज भी तिलमिला जाती हूँ संबंध तोड़ने से पहले एक बार तो उसने मुझे बताया होता कि आखिर मैंने ऐसा कौन सा अपराद कर डाला था जिसके कारण उसने मुझे इतना कठोर दंड दे डाला सारी दुनिया की भर्थसना, तिरसकार, परिहास और दया का विश मुझे पीना पड़ा विश्वास खाती, नीच कहीं का और संजय सोचता है कि आज भी मेरे मन में उसके लिए कोई कोमल स्थान है छी, मैं उससे नफरत करती हूँ और सच पूछो तो मैं अपने को भागिशाली समझती हूँ कि मैं एक ऐसे व्यक्ति के चंगुल में फसने से बच गई जिसके लिए प्रेम महजिक खिलवाड है संजय, ये तो सोचो कि यदि ऐसी कोई बात होती तो क्या मैं तुम्हारे आगे, तुम्हारी हर उचित, अनुचित, चेश्टा के आगे यों आत्मसमरपन कर देती तुम्हारे चुम्बनों और आलिंगनों में अपने को यू बिखरने देती जानते हूँ, विवाह से पहले कोई भी लड़की किसी को इन सब का अधिकार नहीं देती पर मैंने दिया क्या केवल इसलिए नहीं कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, बहुत बहुत प्यार करती हूँ विश्वास करो संजय, मेरा प्यार तुमसे सच्चा है विश्वास करो संजय, तुम्हारा मेरा प्यार ही सच है निशित का प्यार तो मात्र छल था, फ्रहम था, जूट था कानपुर परसो मुझे कलकत्ता जाना है बहुत डर लग रहा है कैसे ये क्या होगा मान लो इंटर्वियू में मैं बहुत नर्वस हो गई तो संजे को कह रही हूँ कि वो भी साथ चले पर उसे ऑफिस से छुटी नहीं मिल सकती एक तो नया शहर, फिर इंटर्वियू अपना कोई साथ होता तो बड़ा सहारा मिल जाता मैं कमरा लेकर अकेली रहती हूँ यू अकेली घूम फिर भी लेती हूँ तो संजे सोचता है कि मुझे में बड़ी हिम्मत है पर सच कहूं मुझे बड़ा डर लग रहा है बार-बार मैं ये मान लेती हूँ कि मुझे नौकरी मिल गई और मैं संजे के साथ वहां रहने लगी हूँ कितनी सुंदर कलपना है कितनी मादक पर इंटर्वियू का भय मादकता से भरे इस स्वपन जाल को छिन भिन कर देता है काश संजे भी किसी तरह मेरे साथ चल पाता कलकत्त गाड़ी जब हावडा स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर प्रवेश करती है तो जाने कैसी विचित्र आशंका विचित्र से भाय से मेरा मन धर जाता है प्लेटफॉर्म पर खड़े असंख्य नर नारियों में मैं एरा को ढूंटी हूँ वो कहीं नहीं दिखाई देती नीचे उतरने के बजाए खिड़की में से ही मैं दूर दूर तक नजरें दोडाती हूँ आखिर एक कुली को बुला कर अपना छोटा सा सूटकेस और बिस्तर उतारने का आदेश दे मैं नीचे उतर जाती हूँ उस भीड को देखकर जैसे मेरी दहशत और बढ़ जाती है तभी किसी के हाथ के इस पर्ष से मैं बुरी तरह चौंक जाती हूँ पीछे देखती हूँ तो एरा खड़ी है रुमाल से चेहरे का पसीना पहुचते हुए कहती हूँ उफ तुझे न देखकर मैं घबरा रही थी कि तुमारे घर तक पहुचूंगी कैसे बाहर आकर हम टेक्सी में बैठते हैं अभी तक मैं स्वस्थ नहीं हो पाई हूँ जैसे ही हावडा पुल पर गाड़ी पहुचती है हुगली के जल को सपर्श करती हुई ठंडी हवाएं तन मन को एका एक ताजगी से भर देती है ईरा मुझे इस पुल की विशेश्टा बताती है और मैं विस्मित सी उस पुल को देखती हूँ दूर दूर तक फैले हुए हुगली के विस्तार को देखती हूँ उसकी चाती पर खड़ी और विहार करती अनेक नौकाओं को देखती हूँ बड़े बड़े जहाजों को देखती हूँ उसके बाद बहुत ही भीड भरी सडकों पर हमारी टेक्सी रुकती रुकती चलती है उची उची इमारतों और चारों और के वातावरण से कुछ विचित्र सी विराठता का अभास होता है और इस सब के बीच जैसे मैं अपने आपको बहुत खोया-खोया महसूस करती हूँ कहां पटना और कानपूर और कहां ये कलकत्ता मैंने तो आज तक बहुत बड़े शहर देखे ही नहीं सारी भीड को चीर कर हम रेड रोड पर आ जाते हैं चोड़ी शांत सडक मेरे दोनों और लंबे चोड़े खुले मैदान क्यों इरा कौन-कौन लोग होंगे इंटरव्यू में मुझे तो बहुत डर लग रहा है अरे सब ठीक हो जाएगा तू और डर हम जैसे डरें तो कोई बात भी है जिसने अपना सारा करियर अपने आप बनाया वो भला इंटरव्यू में डरे फिर कुछ दे ठहर कर कहती है अच्छा भाईया भावी तो पटना में ही होंगे जाती है कभी उनके पास भी या नहीं ये प्रसंग कतई पसंद नहीं मैं नहीं चाहती कि कोई इस विशय पर मुझसे बात करे मैं मौन रहती हूँ इरा का छोटा सा घर है सुन्दर ढंग से सजाया हुआ उसके पती के दौरे पर जाने की बात सुनकर पहले तो मुझे अफसोस हुआ कि वे होते तो कुछ मदद ही करते पर फिर एका एक लगा कि उनकी अनुपस्थिती में मैं शायद अधिक स्वतंदरता महसूस कर सकूँ उनका बच्चा भी बहुत प्यारा है शाम को इरा मुझे कॉफी हाउस ले जाती है अचानक मुझे वहाँ निशित दिखाई देता है मैं सक पका कर नजर घुमा ले तो मुझे लगता है कि मेरी सांस रुक जाएगी कब आई आज सवे रही अभी ठहरोगी ठहरी कहां हो जवाब इरा देती है मैं देख रही हूं कि निशित बहुत बदल गया है उसमें कवियों की तरह बाल बढ़ा लिये हैं ये क्या शौक चर रहा उसका रंग शाह पढ़ बहुत दुबला भी हो गया है विशेश बातचीत नहीं होती और हम लोग उठ पड़ते हैं इरा को मुन्नो की चिंता सता रही थी और मैं स्वेहम भी घर पहुँचने को उतावली हो रही थी कॉफी हाउस से धर्म तल्ला तक वो पैदल चलता हुआ हमारे साथ हाता है इरा उससे बात करती है मानो वो इरा का ही मित्र हो इरा उसे अपना पता समझा देती है और वो दूसरे दिन नौ बजे आने का वादा करके चला जाता है पूरे तीन साल बाद निशित का यूं मिलना न चाहा कर भी जैसे सारा अतीत आँखों के सामने खुल जाता है बहुत गुर ही क्यों नहों एक त्रप्ती युक्त आनंद देने वाली ही क्यों नहों पर मैं जानती हूं कि ये जूट है यदि ऐसा ही था तो कौन उसे कहने गया था कि तुम इस संबंद को तोड़ दो उसने अपनी इच्छा से ही तो ये सब किया था एका एक मेरा मन कटू होटता है यही तो है वो व्यκति जिसने मुझे अपमानित करके सारी दुनिया के सामने छोड़ दिया था महद उप्हास का पात्र बना कर उफ क्यों नहीं मैंने उसे पहचानने से इंकार कर दिया जब वो मेज के पास आकर ख़ड़ा हुआ तो क्यों नहीं मैंने कह दिया कि माफ कीजी मैं आपको पहचानती नहीं जरा उसका खिसियाना तो देखती, वो कल भी आएगा मुझे उसे साफ-साफ मना कर देना चाहिए था कि मैं उसकी सूरत नहीं देखना चाहती मैं उससे नफरत करती हूँ अच्छा है आये कल मैं उसे बता दूँगी कि जल्दी ही मैं संजे से विवाह करने वाली हूँ ये भी बता दूँगी कि मैं पिछला सब कुछ फूल चुकी हूँ और ये भी बता दूँगी कि मैं उसे खरणा करती हूँ और उसे जिन्दगी भर कभी माफ नहीं कर सकती ये सब सोचने के साथ साथ जाने क्यों मेरे मन में ये बात भी उठ रही थी कि तीन साल हो गए अभी तक निशित ने विवा क्यों नहीं किया करे न करे मुझे क्या क्या वो आज भी मुझे से कुछ उम्मीद रखता है हां मूर्ख कहीं का संजे मैंने तुम से कितना कहा था कि तुम मेरे साथ चलो पर तुम नहीं आए इस समय जबकि मुझे तुमारी इतनी याद आ रही है बताओ मैं क्या करूं कलकत्ता नौकरी पाना इतना मुश्किल है इसका मुझे गुमान तक नहीं था इरा कहती है कि डेड़ सौ के नौकरी के लिए खुद मिनिस्टर तक शिफारिस करने पहुँच जाते है फिर ये तो तीन सौ का जॉब है निशित सवेरे से शाम तक इसी चक्कर में भटका है यहां तक कि उसने अपने ओफिस से भी छुट्टी ले ली है वो क्यों मेरे काम में इतनी दिल्चस्पी ले रहा है उसका परिचे बड़े-बड़े लोगों से है और वो कहता है कि जैसे भी होगा वो ये काम मुझे दिला कर ही मानेगा पर आखिर क्यों? कल मैंने सोचा था कि अपने वेवहार की रूखाई से मैं ये सपश्ट कर दूँगी कि अब वो मेरे पास ना आए पौने नौ बजे के करीब जब मैं अपने तूटे हुए बाल फेंकने खिड़की पर गई तो देखा घर से थोड़ी दूर पर निशित टहल रहा है वही लंबे बाल, कुर्ता, पाजामा वो तो समय से पहले ही आ गया संजय होता तो ग्यारा से पहले नहीं पहुँचता समय पर पहुँचना तो वो जानता ही नहीं उसे यूँ चक्कर काटते देखकर मेरा मन जाने कैसा हो गया और जब वो आया तो मैं चाहा कर भी कटू नहों सकी मैंने उसे कलकत्ता आने का मकसद बताया तो लगा कि वो बहुत खुश हुआ वहीं बैठे-बैठे फोन करके उसने इस नौकरी के सम्मंद में सारी जानकारी प्राप्त कर ली कैसे क्या करना होगा उसकी योजना भी बना डाली बैठे-बैठे फोन से आफिस को सूचना भी दे दी कि आज वो आफिस नहीं आएगा मेरी बहुत विचित्रिस्थती हो रही थी मैं उसके इस अपनत्व भरे विवहार को स्वीकार नहीं कर पा रही थी और नकार भी नहीं पा रही थी सारा दिन मैं उसके साथ घूमती रही पर काम की बात के इलावा उसने एक भी बात नहीं की मैंने कई बार चाहा कि संजे की बात बता दूँ पर बता नहीं सकी, सोचा कहीं वो सुनकर ये दिल्चस्पी लेना कम न कर दे, उसके आज भर के प्रयतनों से ही मुझे काफी उम्मीद हो चली थी, ये नौकरी मेरे लिए कितनी आवशक है, मिल जाए तो संजे कितना खुश होगा, हमारे विवाहित जीवन के आरंबिक दिन कि सुख में बीतेंगे, शाम को हम घर लोटते हैं, मैं उसे बैठने को कहती हूँ, पर वो बस बैठता नहीं, खड़ा रहता है, उसके चोड़े ललाट पर पसीने की बूंदे चमक रही हैं, एका एक मुझे लगता है, इस समय अगर संजे होता, तो, तो मैं अपने आचल से उ वो लोट पड़ता है, मैं ठगी सी देखती रहती हूँ, सोते समय मेरी आदत है कि संजे के लाए हुए फूलों को निहारती रहूँ, यहां वो फूल नहीं है, तो बहुत सूना-सूना सा लग रहा है, पता नहीं संजे, तुम इस समय क्या कर रहे हो, तीन दिन हो गए है, कि निशित ने आकर बताया कि मेरा चुना-जाना करीब-करीब तै हो गया है, मैं जानते हूँ कि यह सब निशित की वज़े से ही हुआ, धलते सूरज की धूब, निशित के बाएं गाल पर पड़ रही थी, और सामने बैठा निशित, इतने दिनों बाद एक बार फिर मुझे प्यारा सा लगा, मैंने देखा कि वो मुझे से ज्यादा प्रसंद है, वो कभी किसी का एहसान नहीं लेता पर मेरी खातिर उसने नजाने कितने लोगों का एहसान लिया, आखिर क्यों, क्या वो चाहता है कि मैं कलकत्ता आकर रहूं उसके साथ, उसके पास, एक अजीब सी प कती किये गए अन्याय का प्रतिकार करने के लिए ये सब कर रहा है, पर क्या वो समझता है कि उसकी मदद से नौकरी पाकर मैं उसे एक शमा कर दूँगी, या जो कुछ उसने किया उसे भूल जाओंगी, असंभव, मैं कल ही उसे संजे के बारे में सब बता दूँगी, आज तो इस खुशी में पार्टी हो जाए, काम की बात के इलावा ये पहला वाक्य मैंने उसके मूँ से सुना, मैं ईरा की ओर देखती हूं, वो प्रस्ताव का समर्थन करके मुन्नो की तबियत का बहाना लेकर अपने को काट लेती है, अकेले जाना मुझे कुछ अटपटा सा ल प्रसाधन करती हूं, बड़े चाव और सतरक्ता से अपना प्रसाधन करती हूं और बार बार अपने आपको टोकती जाती हूं, कि किसको रिजहाने के लिए ये सब हो रहा है, क्या ये निरा पागलपन नहीं? सेडियों पर निशित हलकी सी मुस्कुराहट के साथ कहता है, इ ये सदा चुप रहने वाला निशित बोला भी, तो ऐसी बात? मुझे ऐसी बाते सुनने की जरा भी आदत नहीं है, संजे न कभी मेरे कपड़ों पर ध्यान देता है, न ऐसी बाते करता है, जबकि उसे पूरा अधिकार है, और ये बिना अधिकार ऐसी बाते करे, क्यों? पर उसने कभी ऐसी बात नहीं की, पिछले धाई साल से मैं संजे के साथ रह रही हूँ, रोज ही शाम को हम घूमने जाते हैं, कितनी ही बार मैंने श्रिंगार किया, अच्छे कपड़े पहने, पर प्रशंसा का कोई शब्द उसके मूँ से नहीं सुना, इन बातों पर उसका ध् अधिकार है, क्या सचमुच उसे अधिकार नहीं है, जाने कैसी मजबूरी है, कैसी विवश्टा है कि इस बात का जवाब मैं नहीं दे पाती हूँ, निश्चयात्मक ध्रड़ता से नहीं कह पाती कि साथ चलते इस व्यक्ति को, सचमुच ही मेरे विशे में ऐसी अवानशित बात करने का कोई अधिकार नहीं, हम दोनों टेक्सी में बैठते हैं, मैं सोचती हूँ कि आज मैं ऐसे संजे की बात बता दूँगी, स्कायरूम, निश्चित टेक्सी वाले को आदेश देता है, तुन की घंटी के साथ मीटर डाउन होता है, और टेक्सी हवासित बातें करन समूचे बदन को सपर्श करता हुआ, उसकी गोदी में पढ़कर फरफराता है, वो उसे हटाता नहीं, मुझे लगता है कि ये रेश्मी सुवासित पल्लू उसके तन मन को रस से भिगो रहा है, ये सपर्श उसे पुलकित कर रहा है और मैं विजे के अकथनी आहलात से भर ज आती हूँ, आज भी मैं संजे की बात नहीं कह पाती, चाहकर भी नहीं कह पाती, अपनी इस विवश्टा पर मुझे खीज भी आती है, पर मेरा मूँ है कि खुलता ही नहीं, मुझे लगता है कि मैं जैसे कोई बहुत बड़ा अपरात कर रही हूँ, फिर भी मैं कुछ नहीं कह सकी. ये निशित कुछ बोलता क्यों नहीं? उसका यूँ कोने में दुबग कर निर्विकार भाव से बैठे रहना मुझे कतई अच्छा नहीं लगता. एका एक ही मुझे संजे की याद आने लगती है. इस समय वो यहां होता, तो उसका हाथ मेरी कमर में लिपटा होता. यूँ सड़क पर ऐसी हरकते मुझे स्वयम नहीं पसंद. पर जाने क्यों? किसी की बाहों में लिपट जाने के लिए मेरा मन ललक उठता है. मैं जानती हूँ कि जब निशित बगल में बैठा हूँ, उस समय ऐसी इच्छा करना या ऐसी बात सोचना भी कितना अनुचित है. पर मैं क्या करूँ? जितनी दृत गती से टेक्सी चली जा रही है, मुझे लगता है उतनी ही दृत गती से मैं भी बही जा रही हूँ. अनुचित अवांचित दिशाओं की ओर. टेक्सी जटका खाकर रुपती है, तो मेरी चेतना लौटती है. मैं जल्दी से दाहीनी ओर का फाटक खोल कर, कुछ इस हडबडी से नीचे उतर पड़ती हूँ, मानो अंदर निशित मेरे साथ कोई बत्तमीजी कर रहा हो. अजी इधर से भी उतरना चाहिए कभी. टेक्सी वाला कहता है, तो मुझे अपनी गलती का भान होता है. उधर निशित खड़ा है इधर में, बीच में टेक्सी. पैसे लेकर टेक्सी चली जाती है, तो हम दोनों एक दूसरे के आमने सामने हो जाते है एका एक ही मुझे खयाल आता है कि टेक्सी के पैसे तो मुझे देने चाहिए थे. पर अब क्या हो सकता है? चुप चाफ हम दोनों अंदर जाते हैं. आसपास बहुत कुछ है. चहल, पहल, रोशनी, रौनक. पर मेरे लिए जैसे सब का अस्तित्व मिट जाता है. मैं अपने क हूँ. फिर भी उसका पार्ट वही अदा कर रहा है. वही ओर्डर देता है. बाहर की हलचल और उससे अधिक मन की हलचल में मैं अपने को खोया-खोया सा महसूस करती हूँ. हम दोनों के सामने बैरा, कॉल्ड कॉफी के गिलास और खाने का कुछ सामान रख जाता है. मुझे सोचता है कि मैं बेवकूफ हूँ. मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि वो इस समय क्या सोच रहा है. तीन दिन साथ रह कर भी उसने उस प्रसंग को नहीं छेडा. शायद नौकरी की बात ही हमारे दिमागों पर छाई हुई थी. पर आज, आज अवश्य ही वो बात आएगी ना आए, ये कितना अस्वभाविक है, पर नहीं. स्वभाविक शायद यही है. तीन साल पहले जो अध्याय सदा के लिए बंध हो गया था. उसे उलटकर देखने का साहस शायद हम दोनों में से किसी में नहीं है. जो सम्मंध तूट गए, तूट गए. अब उन पर कौन बा यही संजे से विवाह करने वाली हूँ. क्यों नहीं मैं इससे अभी संजे की बात बता देती. पर जाने कैसी विवश्टा है, जाने कैसा मूह हूँ, कि मैं मूह नहीं खोल पाती. एक एक मुझे लगता है जैसे उसने कुछ कहा. आपने कुछ कहा? नहीं तो, मैं खिसी आ ज रहे हैं और वो स्ट्रॉ पकड़े हुए उंगलियां काप रही हैं मैं जानती हूं वो पूछना चाहता है दीपा तुमने मुझे माफ तो कर दिया ना वो पूछ क्यों नहीं लेता मानलो यदि पूछ ही ले तो क्या मैं कह सकूंगी कि मैं तुम्हें जिंदगी भर माफ नहीं तैरने लगता है पर ये क्या असहाय अपमान जनित पीडा क्रोध और कटुता क्यों नहीं याद आती मेरे सामने तो पटना में गुजरी सुहानी संध्याओं और चांदनी रातों के वो चित्र उभर कर आते हैं जब घंटों समीप बैठ कर मौन भाव से हम एक दूसरे को न दनिया में मैं कुछ बोलना भी चाहती थी तो वो मेरे मूँ पर उंगली रखकर कहता आत्मियता के ये क्षण अनकहे ही रहने दो दीपा आज भी तो हम मौन हैं एक दूसरे के निकट क्या आज भी हम आत्मियता के उनी क्षणों से गुजर रहे हैं मैं अपनी सारी शप्ती लगा कर चीख पढ़ना चाहती हूँ नहीं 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 पर कॉफी सिप करने के अतिरिक्त में कुछ नहीं कर पाती मेरा ये विरोध रदय की नजाने कौन सी अतल गहराईयों में डूप जाता है निशित मुझे बिल नहीं देने देता एक विचित्र सी भावना मेरे म में उठती है कि छीना जप्ती में किसी तरह मेरा हाथ इसके हाथ से चूँ जाए मैं अपने सपर्ष से उसके मन के तारों को जंजना देना जाती हूं पर वैसा अफसर नहीं आता बिल वही देता है और मुझे तो विरोध भी नहीं किया जाता मन में प्रचंड तूफान पर पर फिर भी निर्विकार भाव से मैं टैक्सी में आकर बैठती हूं और फिर वही मौन वही दूरी पर जाने क्या है कि मुझे लगता है कि निशित मेरे बहुत निकट आ गया है बहुत ही निकट बार बार मेरा मन करता है कि क्यूं नहीं निशित मेरा हाथ पकड़ लेता क्य पार संजे की आकरती को हटा कर स्वयमा खड़ा होता है। कलकत्ता, अपनी मजबूरी पर मैं खीज-खीज जाती हूँ। आज कितना अच्छा मौका था सारी बात बता देने का। पर मैं जाने कहां भटकी थी कि कुछ भी नहीं बता पाई। शाम को मुझे निशित अपने साथ लेक ले गया। पानी के किनारे हम घास पर बैठ गए। कुछ दूर पर काफी भीर भाड और चहल पहल थी। पर ये इस्थान अपेक्षाकरत शांत था। सामने लेक के पानी में छोटी-छोटी लहरें उठ रही थी। चारों और के वातावरण का कुछ विचित्र सा भाव मन पर पढ़ रहा था। अब तो तुम यहां आ जाओगी। मेरी और देखकर उसने कहा। हाँ, नौकरी के बाद क्या इरादा है। मैंने देखा उसकी आँखों में कुछ जानने की आतुरता फैलती जा रही है। शायद कुछ कहने की भी। मुझसे कुछ जान कर वो अपनी बात कहेगा। कुछ नहीं, जाने क्यूं मैं ये कह गई। कोई है जो मुझे कचोटे डाल रहा है। क्यूं नहीं मैं बता देती कि नौकरी के बाद मैं संजे से विवाह करूँगी। मैं संजे से प्रेम करती हूं और वो मुझसे प्रेम करता है। वो बहुत अच्छा है। बहुत ही। वो मुझे तुम्हारी तरह धोखा नहीं देगा पर मैं कुछ भी तो नहीं कह पाती अपनी इस बेबसी पर मेरी आँखें छल छला जाती है मैं दूसरी ओर मूँ फेर लेती हूँ तुमारे आने से मैं बहुत खुश हूँ मेरी सांस जहां की तहां रुक जाती है तुम मुझे सदा अपने पास रखना चाहते हो जो कुछ हो गया उसे भूल कर तुम मुझे विवा करना चाहते हो कह दो निशित कह दो यह सुनने के लिए मेरा मन अकुला रहा है छटपटा रहा है मैं बुरा नहीं मानूंगी जरा भी बुरा नहीं मानूंगी फिर भी कुछ सुनने की आतुरता लिए मैं तुम्हारी तरफ देखती रहती हूँ, पर तुम्हारी नजर तो लेक के पानी पर जमी हुई है, शांत, मौन, आत्मियता के ये क्षण अनकहे भले ही रह जाएं, पर अन भूजे नहीं रह सकते, तुम चाहे न कहो, पर मैं जानती हूँ, तुम आज भी मुझे से प्यार करते हो, बहुत प्यार करते हो, मेरे कलकत्ता आ जाने के बाद इस तूटे संबन को फिर से जोडने की बात, तुम इस समय सोच रहे हो, तुम आज भी मुझे अपना ही समझते हो, तुम जानते हो, कि आज भी दीपा तुम्हारी है, औ रगता है रात आधी से भी अधिक ठल गई है। गाड़ी चलने में जब दस मिनिट रह गए तो देखा कि बड़ी व्यगरता से डिबों में जहाकता जहाकता निशित आ रहा था। कुछ ऐसा करूं कि इसकी सारी ठकान दूर हो जाए। पर क्या करूं। हम डिब्बे के पास आ जाते हैं। जगह अच्छी मिल गई। वो अंदर जहाकते हुए पूछता है। हाँ। पानी वानी तो है। है। बिस्तर फैला लिया। मैं खीच पड़ती हूँ। वो शायद समझ जाता है सो चुप हो जाता है। हम दोनों एक शन को एक दूसरे को देखते हैं। मैं उसकी आँखों में विचित्रसी चायाएं देखती हूँ। मानो कुछ है जो उसके मन में घुट रहा है उसे मत रहा है पर वो कह नहीं पा रहा। वो क्यूं नहीं कह देता, क्यूं नहीं अपने मन की इस घुटन को हलका कर लेता। आज भीर कुछ विशेश नहीं है। चारों और नजर डाल कर वो कहता है। मैं भी एक बार चारों और देख लेती हूँ। पर नजर मेरी बार-बार घड़ी पर ही जा रही है। जैसे जैसे समय सरक रहा है, मेरा मन किसी गहरे अवसाद में डूब रहा है। मुझे कभी उस पर दया आती है, तो कभी खीज। गारी चलने में केवल तीन मिनिट बाकी रह गए है। एक बार फिर हमारी नजरें मिलती है। उपर चड़ जाओ, अब गारी चलने वाली है। बड़ी असहाय सी नजरों से मैं उसे देखती हूँ। मानो कह रही हूँ, तुम ही चड़ा दो। और फिर धीरे धीरे चड़ जाती हूँ। दर्वाजे पर मैं खड़ी हूँ, और वो नीचे प्लेटफॉर्म पर। जाकर पहुँचने की खबर देना हूँ। जैसे ही मुझे इधर कुछ निश्चित रूप से मालूम होगा, मैं तुम्हें सूचना दूँगा। मैं कुछ बोलती नहीं, बस उसे देखती रहती हूँ। सीटी, हरी जंडी, फिर सीटी, मेरी आखें छल-छला आती है। गाड़ी एक हलके से जटके के साथ सरकने लगती है। वो गाड़ी के साथ साथ कदम आगे बढ़ाता है, और मेरे हाथ पर थीरे से अपना हाथ रख देता है। मेरा रोम रोम सिहर उठता है, मन करता है कि चिल्ला पड़ूं। मैं सब समझ गई निशित, मैं सब समझ गई। जो कुछ तुम इन चार दिनों में नहीं कह पाए, वो तुम्हारे इस क्षणिक स्पर्ष ने कह दिया। विश्वास करो, यदि तुम मेरे हो तो मैं भी तुम्हारी हूँ, केवल तुम्हारी, एक मात्र तुम्हारी। पर मैं कुछ नहीं कह पाती, बस साथ चलते निशित को देखती भर रहती हूँ गाड़ी के गती पकड़ते ही वो हाथ को जरा सा दबा कर छोड़ देता है मेरी चलचलाई आँखें मुन जाती हैं और मुझे लगता है कि ये स्पर्श, ये सुख, ये क्षण, यही सत्य है, बाकि सब जूट, अपने को भूलने का, भर्माने का, चलने का असफल प्रयास है आसु भरी आँखों से मैं प्लेटफॉर्म को पीछे छूटता हुआ देखती हूँ, सारी आकरतियां धुंदली सी दिखाई देती हैं असंख्य हिलते हुए हाथों के बीच, निशित के हाथ को, उस हाथ को, जिसने मेरा हाथ पकड़ा था, ढूणने का असफल सा प्रयास करती हूँ गाड़ी प्लेटफॉर्म को पार कर जाती है और दूर दूर तक कलकत्ता की जगमगाती बत्तियां दिखाई देती हैं दीरे दीरे वो सब दूर हो जाती हैं, पीछे छूटती जाती हैं, मुझे लगता है, ये देत्या कार ट्रेन मुझे मेरे घर से कहीं दूर ले जा रही है, अंदेखी अंजानी राहों में गुमराह करने के लिए, भटकाने के लिए बोजिल मन से मैं अपने फैलाए हुए विस्तर पर लेट जाती हूँ, आखें बंद करते ही, सबसे पहले मेरे सामने संजय का चित्र उभरता है, कानपुर जाकर मैं उससे क्या कहूंगी, इतने दिनों तक मैं उसे छलती आई, अपने को छलती आई, पर अब नहीं, मैं उसे सारी बात समझा दूँगी, कहूंगी, संजय, जिस संबंद को तूटा हुआ जानकर मैं भूल चुकी थी, उसकी जड़ें रदय की किसी अतल गहराई में जमी हुई थी, इसका हैसास कलकत्ता मैं निशित से मिलकर हुआ, याद आता है, तुम निशित को लेकर सदैव संदिक रहा करते थे, पर तब मैं तुम्हें इर्श्यालू समझती थी, आज मैं स्वीकार करती हूँ कि तुम जीते और मैं हारी, सच मानना संजय, धाई साल मैं स्वयम भ्रहम में थी और तुम्हें भी भ्रहम में डाल रखा था, पर आज भ्रहम के छलना के सारे जाल छिन भिन हो मैं आज भी निशित को प्यार करती हूँ, और ये जानने के बाद एक दिन भी तुम्हारे साथ और छल करने का दुस्साहस कैसे करूँ, आज पहली बार मैंने अपने संबंधों का विशलेशन किया, तो जैसे सब कुछ स्पष्ट हो गया, और जब मेरे सामने सब कुछ स्प प्यार की नहीं, केवल क्रतग्यता की है, तुमने मुझे उस समय सहारा दिया था, जब अपने पिता और निशित को खोकर मैं चूर-चूर हो चुकी थी, सारा संसार मुझे वीरान नजर आने लगा था, उस समय तुमने अपने सनेहिल सपर्ष से मुझे जीवन दिया, मेरा म उर्जाया मरा मन हरा हो उठा, मैं क्रत-क्रत्य हो उठी, और समझने लगी कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, पर प्यार की बेसुद घडिया, वो विभोरक्षन, तनमयता के वो पल जहां शब्द चुक जाते हैं, हमारे जीवन में कभी नहीं आये, तुम ही बताओ, आये पीच, एक शण के लिए भी तो मैंने कभी तनमन की सुध विसरा देने वाली पुलक या मादक्ता का अनुभव नहीं किया, सोचती हूँ, कि निशित के चले जाने के बाद मेरी जीवन में एक विराठ शूनिता आ गई थी, एक खोखला पन आ गया था, तुमने उसकी पूर प्रतम की तरह प्यार करेंगी, आज मैं एक बात अच्छी तरह जान गई हूँ, ये प्रतम प्रेम ही सच्चा प्रेम होता है, बाद में किया हुआ प्रेम तो अपने को भूलने का, भर्माने का प्रयास मात्र होता है, इस तरह कि असंख्य बातें मेरे दिमाग में आती रही जो मैं संझे से कहूँगी कह सकूँगे मैं ये सब लेकिन कहना तो होगा उसके साथ अब एक दिन भी छल न कर पाऊंगी मन से किसी और की आराधना करके तन से उसकी होने का अभिनय करती रहूं ची, नहीं जानती ये सब सोचते सोचते मुझे कब नीद आ गई लोट कर अपना कमरा खोलती हूँ तो सब कुछ जियों कात्यों है सिर्फ फूल दान के रजनी गंधा मुर्जा गए है कुछ फूल जहर कर जमीन पर इधर उधर बिखर भी गए है आगे बढ़ती हूँ तो जमीन पर पड़ा एक लिफाफा दिखाई देता है संजे की लिखाई है खोला तो छोटा सा पत्र था तुमने तो कलकत्ता जाकर कोई सूचना ही नहीं दी मैं आज आफिस के काम से कटक जा रहा हूँ पाँच्छे दिन में लौट आऊंगा तब तक तो तुम भी आजाओगी जानने को उत्सुक हूँ की कलकत्ता में क्या हुआ तुम्हारा संजे एक लंबा निश्वास निकल जाता है लगता है एक बड़ा बोज हट गया इस अबधी में तो मैं अपने आपको अच्छी तरह तयार कर लूँगी नहाद होकर सबसे पहले मैं निशित को पत्र लिखती हूँ उसकी उपस्तिती से जो हिचक मेरे होंट बंद किये हुए थी दूर रहकर वो अपने आप तूट जाती है मैं सपष्ट शब्दों में लिख देती हूँ कि चाहे उसने कुछ नहीं कहा पर मैं सब समझ गई हूँ साथ ही ये भी लिख देती हूँ कि मैं उसकी उस हरकत से बहुत दुखी थी और बहुत नाराज भी पर उसे देखते ही जैसे सारा क्रोध बह गया इस अपनत्व में क्रोध भला टिक भी कैसे पाता लोटी हूँ तब से न जाने कैसी रंगीनी और मादक्ता मेरी आँखों के आगे छाई है एक खूब सूरत से लिफाफे में उसे बंद करके मैं स्वयम पोस्ट करने जाती हूँ रात में सोती हूँ तो अनायास ही मेरी नजर सूने फूल दान पर जाती है मैं करवट बदल कर सो जाती हूँ कानपुर आज निशित को पत्र लिखे पांचवा दिन है मैं तो कल ही उसके पत्र की राह देख रही थी पर आज की भी दोनों डाके निकल गई जाने कैसा सूना सूना अनमना अनमना सा लगता रहा सारा दिन किसी भी काम में तो जी नहीं लगता क्यों नहीं लौटती डाक से ही उत्तर दे दिया उसने समझ नहीं आता कैसे समय गुजारूं मैं बाहर बालकनी में जाकर खड़ी हो जाती हूँ एका एक खयाल आता है कि पिछले धाई सालों से करीब इसी समय यहीं खड़े होकर मैंने संजे की प्रतीक्षा की है क्या आज मैं संजे की प्रतीक्षा कर रही हूं या मैं निशित के पत्र की प्रतीक्षा कर रही हूं शायद किसी की नहीं, क्योंकि जानती हूँ कि दोनों मैंसे कोई नहीं आएगा फिर निरुदेश्य सी कमरे में लौट पड़ती हूँ शाम का समय मुझसे घर में नहीं काटा जाता रोज ही तो संजे के साथ घूमने निकल जाया करती थी लगता है यहीं बैठी रही तो दम खुट जाएगा कमरा बंद करके मैं अपने को धकेलती सी सड़क पर ले आती हूँ शाम का दुंदल का मन की बोज को और भी बढ़ा देता है कहां जाऊँ लगता है जैसे मेरी राहें भटक गई है मन्जिल खो गई है मैं स्वयम नहीं जानती आखिर मुझे कहां जाना है फिर भी निरुदेश इसी चलती रहती हूँ पर आखिर कब तक यूँ भटकती रहूँ हार कर लौट पड़ती हूँ आते ही महता साब की बच्ची तार का एक लिफाफा देती है धड़ते दिल से मैं उसे खोलती हूँ इरा का तार था नियुक्ती हो गई है बधाई हो इतनी बड़ी खुश खबरी पाकर भी जाने क्या है कि खुश नहीं हो पाती ये खबर तो निशिद भेजने वाला था एका एक ही विचार मन में आता है क्या जो कुछ में सोच पाई वो नेरा भ्रह्म था मात्र मेरी कलपना या मेरा अनुमान नहीं नहीं उस पर्ष को मैं भ्रह्म कैसे मान लूँ जिसने मेरे तन मन को डुबो दिया था जिसके द्वारा उसके रुदे की एक एक परत मेरे सामने खुल गई थी लेक पर बिताए उन मधुर क्षणों को ब्रह्म कैसे मान लूँ जहां उसका मौन ही मुखरित होकर सब कुछ कह गया था आत्मियता के वे अनकहे क्षण तो फिर उसने पत्र क्यों नहीं लिखा क्या कल उसका पत्र आएगा क्या आज भी उसे वही हिचक रोके हुए है तभी सामने की घड़ी टन टन करके नौ बजाती है मैं उसे देखती हूँ ये संजे की लाई हुई है लगता है जैसे ये घड़ी घंटे सुना सुना कर मुझे संजे की याद दिला रही है फहराते ये हरे परदे ये हरी बुक रैक ये टेबल ये फूल दान सभी तो संजे की लाई हुए है मैं इस पर रखा ये पैन मुझे उसने साल गिरह पर लाकर दिया था अपनी चेतना के इन बिखरे सूत्रों को समेट कर मैं पर पढ़ने का प्रयास करती हूँ, पर पढ़ नहीं पाती हार कर मैं पलंग पर लेज जाती हूँ सामने के फूल दान का सूना पन मेरे मन के सूने पन को और अधिक बढ़ा देता है मैं कसकर आखें मोन लेती हूँ एक बार फिर मेरी आखों के आगे लेक का स्वच नीला जल उभर आता है जिसमें छोटी छोटी लहरें उठ रही थी उस जल की ओर देखते हुए निशित की आकरती उभर आती है वो लाख जल की ओर देखे पर चहरे पर अंकित उसके मन की हलचल को मैं आज भी इतनी दूर रहकर भी महसूस कर सकती हूँ कुछ नव कह पाने की मजबूरी उसकी विवश्टा उसके घुटन आज भी मेरे सामने साकार होटती है धीरे धीरे लेक के पानी का विस्तार सिमटता जाता है और एक छोटी सी राइटिंग टेबल में बदल जाता है और मैं देखती हूँ कि एक हाथ में पैन लिए और दूसरे हाथ की उंगलियों को बालों में उलजाये निशित बैठा है वही मजबूरी वही विवश्टा वही घुटन लिए वो चाहता है पर जैसे लिख नहीं पाता वो कोशिश करता है पर उसका हाथ बस काप कर रह जाता है लगता है कि उसकी घुटन मेरा दम घोट कर रख देगी मैं एकाएक ही आँखें खोल देती हूँ वही फूल दान, परदे, मेज और खड़ी आज आखिर निशित का पत्र आ गया धड़कते दिल से मैंने उसे खोला इतना छोटा सा पत्र प्रिय दीपा, तुम अच्छी तरह पहुँच गई जानकर प्रसन्नता हुई तुम्हें अपनी नियुक्ती का तार तो मिल ही गया होगा मैंने कल ही ईरा जी को फोन करके सूचित कर दिया था और उन्होंने बताया था कि वो तार दे देंगी ओफिस की ओर से सूचना भी मिल जाएगी इस सफलता के लिए मेरी ओर से हारदिक बधाई स्वीकार करना सच, मैं बहुत खुश हूँ कि तुम्हें ये काम मिल गया मैंनत सफल हो गई शेश फिर, शुभेच्छू, निशित बस, धीरे धीरे पत्र के सारे शब्द आँखों के आगे लुप्थ हो जाते हैं रह जाता है तो केवल शेश फिर तो अभी उसके पास कुछ लिखने को शेश है क्यों नहीं लिख दिया उसने अभी? क्या लिखेगा वो? दीप मैं मुड़कर दर्वाजे की ओर जाती हूँ तो रजनी गंधा के धेर सारे फोल लिए मुस्कुराता सा संजय खड़ा है एक ख़ण मैं संग्या शुननिसी उसे इस तरह देखती हूँ मानो पहचानने की कोशिश कर रही हूँ वो आगे बढ़ता है तो मेरी खोई हुई चेतना लौटती है और विक्षिप्ट सी दौड़कर मैं उससे लिपट जाती हूँ क्या हो गया तुम्हें? पागल हो गई हो क्या? कहां चले गए थे तुम संजय? और मेरा स्वर्ट तूट जाता है अनायास ही आँखों से आँसू बह चलते हैं क्या हो गया? कलकत्ता का काम नहीं मिला क्या? अरे मारो भी गोली काम को तुम इतनी परिशान क्यों हो रही हो उसके लिए? पर मुझसे कुछ नहीं कहा जाता बस मेरी बाहों की जकड कस्ती जाती है, कस्ती जाती है रजनी गंधा की महक धीरे धीरे मेरे तन मन पर छा जाती है तभी मैं अपने भाल पर संजे के अधरों का स्पर्ष महसूस करती हूँ और मुझे लगता है कि ये स्पर्ष, ये सुख, ये क्शन, यही सत्य है वो सब जूट था, मिथ्या था, भ्रम था और हम दोनों एक दूसरे के आलिंगन में बंधे रहते हैं चुम्बित प्रतिचुम्बित